तेज प्रताप यादव यानि लालू के बड़े लाल और क्या कुछ करने वाले हैं तेज प्रताप वो जरा जान लीजिए नमस्कार मैं हूँ शशिप्रिया और आप देख रहें नेक्स्ट नाइन भोजपूरिया दरसल तेज प्रताप एक ऐसा मंच लाएंगे जिसमें वो तमाम मुश्किलों का जो लोग सामना कर रहे हैं उनका वो निप्टारा करेंगे कैसे वो मैं आपको बताते हूँ तेज प्रताप यादव की एक ऐसी सेना है जो आरजडी से अलग होगी या अनुशंगी संगठन के रूप में काम करेगी इसके बारे में उन्होंने कुछ भी फिलहाल नहीं बताया है लेकिन जैसी तेज प्रताप कुछ बताते हैं तो हम आपको जरूर समझाने की कोशिश करेंगे उमीद है कि इस पर से पर्दा 28 जून को जरूर हटेगा इसका नाम है तेज सेना ये तेज सेना किस तरीके से काम करेगी इस पर से आज पर्दा उटना था हलाएकि अभी तक कोई खबर नहीं आई है लेकिन इस खबर को हम लगातार आप तक पहुचाने की कोशिश करेंगे जहां तक सेना नाम के संगठन को बनानी के अगर बात की जाए तो तेज परताप ने इसके पहले ये दुबंशी सेना बनाई है जिसके विराश्री अध्यक्षे है तेज परताप यादव ने इसके पहले एक दिन अचानक पत्नी आश्वर्या राय के खिलाफ तलाक का मुकदमा दायर कर दिया था ये मामला भी कोट में लंबित पड़ा है तलाक के कुछ मुकदमे में तेज परताप को परिवार का साथ नहीं मिला इससे नाराज होकर वे अलग बंगले में रह रहे हैं तो तेज परताप को लेकर पारिवारी कलह भी रुकने का नाम नहीं ले रहा है राश्य जनता दल सुप्रीमो लालु परसाद यादव के बड़े बेटे तेज परताप यादव अपने और प्रत्याशित कारियों के लिए जाने जाते हैं ताजा मामला तेज सेना के गठन का है इसके पहले वेलालु राबणी मोर्चा बना चुके हैं और लोग सबह चुनाओं में अपनी ही पार्टी के खिलाफ काम कर चुके हैं विदित हो कि तेज परताप यादव अपने पिता और आरजडी सुप्रम लालु परसाद यादव से मिलने राजी के रिमसस पाताल गये थे उसके बाद उन्होंने ये एहम फैसला लिये हैं तो तेज सेना किस तरीके से बिहार में आरजडी के लिए बहतर साबित होगी ये तो आने वाले वक्त में पता चलेगा लालू राबडी मोर्चा के गठन जो उन्होंने किये थे उस गठन के बाद तेज परताप यादवाब तेज सेना बनाने जा रहे हैं और वे इस बात को लेकर गोशना कर चुके हैं और लाउंचिंग की भी बात कही जा रही है इस तेज सेना में वो तमाम लोग होंगे जो तेज परताप के समर्थक होंगे और तेज परताप के बताए रास्तों पर चलेंगे पर्टी को आगे कैसे बढ़ाये जाए और बिहार में उसकी शाक कैसे मजबूत की जाए इन तमाम चीजों पर गोर किया जाएगा तेज परताप यादव लगतार घर से अलग चल रहे थे और उनकी जो सोच थी समझ थी वो पारिवार से बिलकुल ही अलग थी और पारिवारी कलह बहुत कुछ देखने को मिला चाहे उनकी पतनी एश्वर्या हो और एश्वर्या के पिता हो एश्वर्या के पिता को लेकर भी कई बाते सामने आई थी महराज गंज से उन्होंने पर्चा भरा था और वहाँ पर जाकर तेख परताप ने कहा था कि वो भी खड़े हो जाएंगे और वो भी चुनाव लड़ेंगे और उसके बाद उनके ससूर ने उन्हें ललका रहा था हालां कि तेख परताप यादव नहीं गए पर्चा भरने के लिए ये अलग बात है लेकिन चुनावी मैदान में ये तमाम बाते हो चुकी है और उसके बाद कलह कलेश इतना जादा बढ़ गया कि तेज परताप को खुद को अलग करना पड़ा और अलग बंगले में रह रहे हैं खेर अब खुद के पता यानी आरजडी सुप्रीम लालु परसाद यादव से उन्होंने मुलाकात की है और मुलाकात के बाद ये एहम फैसला लिया है और इस एहम फैसले के बाद उन्होंने तेज सेना के निर्मान की बात कही है और अब तेज सेना काम करेगी बिहार में तो क्या वो पार्टी को गती दे पाएगी वो मजबूती दे पाएगी जो लालु प्रिसाद यादव ने कभी पार्टी को मजबूती दी थी और पार्टी को बूत स्तर तक मजबूत किया था जमीनी स्तर पर पार्टी को इस तरीके का बनाया था कि RGD का पर्चम लहराय था एक ऐसा वक्त था लेकिन अब ये वक्त है कि सूपड़ा साफ हो चुका है बिहार में RGD का तो चलिए देखेंगे हम और तमाम अफडेट्स आप तक पहुचाने की कोशिश करेंगे कि फिलहाल तेज से ना किस तरीके से काम करें इसके सब्सक्राइब करें अपने कमेंट्स जरूर दें उसके बाद हम आपकी सुझाओं पर आगे बताने की कोशिश करेंगे कि क्या कुछ हो रहा है और किस तरीके से राजनिति कूट कौन सी करवट बैठ रहा है नमस्कार